दोस्तों रिलायंस जियो अपने तीन नए स्मार्टफोन फिलहाल लॉन्च करने जा रहा है, जिनमें से दो आप लोगों के लिए 5G smartphone होने वाले हैं, एक आप लोगों के लिए 4G smartphone होने वाला है और तीनों की जो कीमत होने वाली है वो काफ़ी कम होने वाली है। यानी कि 5G smartphone आपको दस हज़ार रुपये से कम में और 4G smartphone आपको पाँच हज़ार रुपये से कम में मिलेगा। और तीनों जो स्मार्टफोन है दोस्तों वो ऑर्बिक सीरीज के तहत लॉन्च किए जाने वाले। जी हाँ दोस्तों, ऑर्बिक सीरीज एक नई सीरीज यहाँ पर रिलायंस जियो के द्वारा स्मार्टफोन की स्टार्ट की जा रही है। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को दोस्तों रिलायंस जियो के तीनों नए स्मार्टफोन के बारे में पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। उससे पहले यार मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आप लोगों को ये वीडियो बिल्कुल थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ यार आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, और यार चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप लोगों को पता है रिलायंस जियो के द्वारा अभी जो है जब एजीएम मीटिंग हुआ था तो उस समय जो है 5G और 4G phone यहाँ पर अनाउंस किए गए थे और खुद से मुकेश अंबानी जी ने यहाँ पर बताया था कि वो गूगल के साथ में पार्टनरशिप करके आप लोगों के लिए जो है यहाँ पर एंड्रॉइड स्मार्टफोन लेकर आने वाले हैं, जिनमें से एक आप लोगों के लिए 5G smartphone होगा और एक 4G smartphone होगा और दोनों ही जो स्मार्टफोन होने वाले उनकी जो कीमत है वो काफ़ी कम होने वाली, ऐसा उनके द्वारा खुद से स्टेटमेंट दिया गया था। लेकिन कल यहाँ पर कुछ एक लीक्स निकलकर सामने आई जिसमें बताया गया है कि जो सर्टिफिकेशन वेबसाइट है वहां पर रिलायंस जियो के तीन नए स्मार्टफोन लिस्ट हुए हैं जो कि ऑर्बिक सीरीज के तहत लिस्ट हुए। यहाँ पर दो उनमें से 5G smartphone बताए जा रहे हैं। पहला जो स्मार्टफोन बताया जा रहा है दोस्तों वो ऑर्बिक मायरा जो है यहाँ पर 5 बताया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, पहला 5G जो स्मार्टफोन होने वाला है वो ऑर्बिक myra 5 होने वाला है, ये एक 5G smartphone होगा। सेकंड जो स्मार्टफोन होने वाला है वो ऑर्बिक मैजिक 5G होने वाला है, यानी कि ये दो स्मार्टफोन आपको मिलेंगे और दोनों में आपको 5G का सपोर्ट देखने को मिलेगा। लेकिन तीसरा स्मार्टफोन भी यहाँ पर होने वाला है और ये स्मार्टफोन भी जो है यहाँ पर सर्टिफिकेशन वेबसाइट पर देखा गया है और इस स्मार्टफोन का जो नेम होने वाला है दोस्तों वो ऑर्बिक MAUI होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये तीन नए स्मार्टफोन होने वाले हैं और दो में आपको 5G का सपोर्ट, एक में आपको 4G का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो 5G smartphone होने वाले हैं उनकी कीमत आपको दस हज़ार रुपये से कम में मिलेगी, जबकि जो 4G smartphone होने वाला है उसकी जो कीमत होने वाली है वो पाँच हज़ार रुपये से कम होने वाली है। तो ये यहाँ पर जो लिस्ट हुए हैं दोस्तों, मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि ये जो है आप जो न्यूज़ है वो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि जो ऑर्बिक स्मार्टफोन कंपनी है वो रिलायंस कम्युनिकेशन के तहत आती है और ये यूएस में अपने स्मार्टफोन लॉन्च करती है, ना कि रिलायंस जियो के अंदर आती है। और बहुत पहले से यूएस के अंदर ये स्मार्टफोन लॉन्च कर रही है और फिलहाल जो ये स्मार्टफोन लिस्ट हुए हैं सर्टिफिकेशन वेबसाइट पर, वहां पर भी जो एड्रेस दिखाया गया है वो यूएस वाला ही दिखाया गया है, यानी कि ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च नहीं होंगे। अभी तक जो भी न्यूज़ आप सुन रहे थे, कहीं से भी आपने न्यूज़ रीड करी है, जिस भी यूट्यूब चैनल पर आपने कोई भी वीडियो देखा, तो ये स्मार्टफोन दोस्तों इंडिया में लॉन्च नहीं हो रहे हैं। ये स्मार्टफोन यूएस के अंदर लॉन्च हो रहे हैं रिलायंस कम्युनिकेशन के द्वारा, ये रिलायंस जियो के द्वारा लॉन्च नहीं किए जा रहे हैं। आप लोगों को पता है रिलायंस कम्युनिकेशन एक अलग कंपनी है जो कि यहाँ पर अनिल अंबानी जी की कंपनी है, और जो रिलायंस जियो कंपनी है वो आप लोगों को पता है मुकेश अंबानी जी की कंपनी है।
तो यहाँ पर ये यहाँ पर डिफरेंस हो जाता है। तो ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर दोस्तों लॉन्च नहीं हो रहे हैं और मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि इंडिया के अंदर कौन सा स्मार्टफोन लॉन्च हो रहा है, कितनी उसकी कीमत है, क्या कुछ उसमें आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे, प्राइस कितना होगा, वो सारा मैंने एक अलग से वीडियो आप लोगों के लिए बना दिया है। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैंने उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाकर वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं, या पहला जो पिन कमेंट होने वाला है वहां से वीडियो आप लोग देख सकते हैं। लेकिन हाँ, बिल्कुल भी जो ऑर्बिक सीरीज है वो अभी के लिए तो यहाँ पर इंडिया में लॉन्च नहीं होने वाले। कोई बोल रहा है कि दिसंबर में लॉन्च हो जाएंगे, जनवरी में लॉन्च हो जाएंगे, लेकिन दोस्तों नहीं, ये इंडिया में स्मार्टफोन, तीनों जो स्मार्टफोन है वो इंडिया में लॉन्च नहीं होने वाले हैं फिलहाल के लिए। तो आप लोगों के लिए यही न्यूज़ आ रही है। आप लोग बताइएगा कि आप लोगों को क्या लगा था कि ऑर्बिक सीरीज इंडिया में लॉन्च हो रही है, तो आप लोगों को इस बारे में क्या लगा था वो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। वीडियो पसंद आते हैं यार वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए।